हेलो एवरीवन, तो चलिए आज का क्लास स्टार्ट करते हैं। और आज का क्लास आपका History का, ancient history का चैप्टर नंबर थर्ड का लास्ट पार्ट है। आज Pre-Historic पीरियड का लास्ट पार्ट है। इसके बाद हम लोग देखेंगे हड़प्पा सभ्यता, है ना, इसको इंडस वैली सिविलाइजेशन कहते हैं। तो उस चैप्टर पे हम लोग जल्दी शिफ्ट करने वाले हैं, टेंशन मत लो। देखो ये आ, telegram पर एक ग्रुप है, जो लोग नए हैं आप Trigitam सर्च करना, ग्रुप मिलेगा Trigitam 4am Club, वहाँ पर ज्वाइन हो सकते हो। और Trigitam इंग्लिश यूट्यूब चैनल करके भी वहाँ पर एक दूसरा चैनल होगा, दोनों एक ही है, एक में चैट कर आ, सकोगे और दूसरे में चैट नहीं कर सकोगे, बस यही अंतर है दोनों में। ज्वाइन कर सकते हो इस पर। ये नंबर मेरा WhatsApp का नंबर दिया हुआ है, पर्सनल नंबर है। इसमें क्या करना है कि जिसको भी personal guidance चाहिए इंग्लिश या फिर जीएस में, जिसमें पहले मैं टास्क देता हूँ, उसी टास्क के बेसिस पर ऑनलाइन टेस्ट भी लेता हूँ। ज्वाइन अगर करना है तो इस नंबर पे सिंपली लिखोगे personal guidance, और क्या आ, अगर इंग्लिश के लिए आते हो तो वहाँ पर लिखना है personal guidance फॉर इंग्लिश, और फिर जीएस के लिए अगर चाहिए तो आप लिखना personal guidance फॉर जीएस, ठीक है। और मैं तैयारी वहाँ पर करवा दूंगा अच्छे से। देखो अब हम लोग स्टार्ट करते हैं। एक सौ एक से एक सौ सोलह नंबर क्वेश्चन तक आज देखेंगे, मतलब आखिरी ये वीडियो है इस चैप्टर का। देखते हैं यहाँ पर पूछा क्या है क्वेश्चन में। देखो ये मैच करने वाला क्वेश्चन है, ये स्टेट का नाम दिया हुआ है, दूसरा दिया है आयरन इम्प्लीमेंट फाइंडिंग साइट, मतलब आयरन के बने हुए इम्प्लीमेंट, इम्प्लीमेंट का मतलब टूल्स होता है, मतलब औजार होता है। तो कहाँ कहाँ कौन से साइट से मिला है और कौन से स्टेट में ये सब हैं, ये आपको देखना है, ठीक है। देख लो कैसे यहाँ पर देखोगे, राजस्थान जो है, राजस्थान में कौन सा है इन चारों में से देखना है। तो जोधपुर आपका राजस्थान में है, मतलब पहला का पहला सही है आपका, बिल्कुल, है ना। फिर आपका महाराष्ट्र, ये है महुरा झरी, महुरा झरी जो है ये भी महाराष्ट्र में, ये भी करेक्ट है, मैच किया हुआ है, सही है ये। कर्नाटक में हल्लूर है और तमिलनाडु में अदीछा नल्लूर है। क्या है? अदीचा नल्लूर, ठीक है, अदीछा नल्लूर जो है ये तमिलनाडु में है, हल्लूर जो है कर्नाटक में है। ध्यान देना, मैं जब आपको पढ़ा रहा था नियोलिथिक साइट्स, नियोलिथिक साइट्स में मैं आपको बता दिया था कि ये जो हल्लूर है, क्या क्या बताया था, ये हल्लूर का नाम बताया था, और एक बताया था, एक और पिकली हल बताया था, है ना, एक बताया था पिकली हल, पिकली हल। तो मैं गलती से वहाँ पर बता दिया था कि हल्लूर और पिकली हल दोनों आंध्र प्रदेश में हैं, लेकिन ये दोनों आंध्र प्रदेश में नहीं है, ये दोनों कहाँ हैं? <clears throat> कर्नाटक में है, ठीक है, दोनों, तो ध्यान देना। तो दोनों साइट जो हैं ये नियोलिथिक साइट्स हैं, और यहाँ पर आयरन इम्प्लीमेंट फाइंडिंग साइट है ये सब, मतलब आयरन के टूल्स मिले हैं यहाँ पर। तो ध्यान देना कि हल्लूर और पिकली हल ये कहाँ पर है? कर्नाटक में है, ना कि आंध्र प्रदेश में। फिर से एक बार रिपीट कर देता हूँ, देख लो। जोधपुर है राजस्थान में, महुरा झरी है महाराष्ट्र में, हल्लूर और पिकली हल है कर्नाटक में, और अदीच्छा नल्लूर जो है ये है तमिलनाडु में। तो इसका ऑप्शन नंबर क्या है करेक्ट? ए नंबर, ए का फर्स्ट, बी का सेकंड, सी का थर्ड, डी का फोर्थ, और ऑप्शन नंबर ये आपका करेक्ट है। फिर देखते हैं यहाँ पर दे रखा है consider the following archaeological sites, ये आर्कियोलॉजिकल साइट्स दिए हुए हैं चार। यहाँ पर पूछा है कि their correct sequence in order of their antiquity. Antiquity का मतलब हो गया आपका कि कौन सबसे ज़्यादा पुराना है, इसके ऑर्डर में आपको क्या करना है, बिठाना है सबको। तो देखते जाओ यहाँ पर कौन सबसे पुराना है। तो पहले हम लोग देख लेते हैं कि कौन कौन सा नाम दिया है। ये दिया है दमदमा, क्या दिया है ये दमदमा, फिर है कुरनूल, फिर है टेक्कलकोट्टा, फिर है आपका नैकुंड। तो अब ज़रा बात करते हैं। देखो सबसे पहली बात, अगर इस तरीके के क्वेश्चन अगर दिए हुए हैं तो आपको जानना ये ज़रूरी हो जाता है कि ये सारे साइट्स जो हैं ये हैं कहाँ पर, इसका लोकेशन कहाँ है, कौन से स्टेट में है, ठीक है। तो मैं आपको एक दफ़ा बता देता हूँ, फिर इसके ऊपर डिस्कस कर लेंगे। यहाँ पर दे रखा है आपका कुरनूल, ये कुरनूल है। कुरनूल तो हर कोई जान गए होंगे, है ना, काफ़ी बार रिपीट हो चुका है। तो कुरनूल है आपका आंध्र प्रदेश में। फिर है दमदमा, दमदमा है आपका यूपी में। टेक्कलकोट्टा आपका कहाँ है, ये है आपका कर्नाटक में। और नईकुंड कहाँ है आपका, तो नईकुंड है महाराष्ट्र में, याद रखोगे। फिर से दोहरा देता हूँ, दमदमा जो है ये है आपका यूपी में, कुरनूल है आंध्र प्रदेश में, टेक्कलकोट्टा है आपका कर्नाटक में, और नईकुंड है आपका महाराष्ट्र में। अब इसमें से सबसे पुराना कौन है, तो इसमें सबसे पुराना आपका ये है, देख लो, कुरनूल है, कुरनूल है सबसे पुराना। उसके बाद है आपका दमदमा, उसके बाद आता है नंबर टेक्कलकोट्टा का, फिर है नई कुंड का। तो ये यूपीएससी 2002 में पूछा गया है। मेरे विचार से अगर इसके सीक्वेंस आप याद नहीं कर पाते हो तो कम से कम ये पता होना चाहिए कि ये हैं कहाँ पर, ठीक है, ये कहाँ पर कौन से स्टेट में है। और इसमें से अगर कुछ ना याद रख पाओ तो कम से कम इतना ज़रूर याद रखो कि सबसे पुराना इसमें से कौन है, कुरनूल है। तो अगर ऐसे ऑप्शन दे दे कि इसमें से इन चारों में से सबसे पुराना साइट कौन है, तो कुरनूल है जो आंध्र प्रदेश में है, ठीक है। कम से कम इतना तो ज़रूर याद रखना चाहिए आपको। तो इसका ऑप्शन नंबर कौन हो जाएगा करेक्ट, सी नंबर ऑप्शन। देख लो, कुरनूल, फिर दमदमा, फिर टेक्कलकोट्टा, फिर नईकुंड, ठीक है। चारों में से सबसे पुराना है कुरनूल जो आंध्र प्रदेश में है। दमदमा कहाँ है, यूपी में। टेक्कलकोट्टा कहाँ है, कर्नाटक में। नईकुंड कहाँ है, तो नईकुंड आपका महाराष्ट्र में, ठीक है। कम से कम इतना याद होना चाहिए। फिर दे रखा है यहाँ पर which of the following is not, यहाँ पर क्या दे, दे रखा <clears throat> not incorporated in iron using cultures, मतलब आयरन, आयरन यूजिंग कल्चर्स में इसमें से कौन नहीं है, कौन इससे संबंधित नहीं है, ठीक है, ये आपको ध्यान देना है। मतलब निम्नलिखित में से आयरन यूजिंग कल्चर के वक्त कौन प्रचलन में नहीं था, ये चार दिया हुआ है, ठीक है। चारों में से आपको सेलेक्ट करना है कि आयरन कल्चर से कौन बिलोंग नहीं करता है, कौन प्रचलन में नहीं था, ठीक। तो ज़रा देख लो आंसर देखो, यहाँ पर दिया है ऑकर कलर्ड पॉटरी, इसको शॉर्ट में बोलते हैं ओ सी पी, ठीक है। आगे भी देखोगे इसको ओ सी पी मतलब ऑकर कलर्ड पॉटरी। अब यहाँ ये आयरन यूजिंग कल्चर से बिल्कुल नहीं है, बिलोंग नहीं करता, यही इसका आंसर है। कैसे, ये किससे रिलेटेड है, तो ये आपका जो है ये आपका पॉटरी कल्चर से संबंधित है। पॉटरी मतलब ये बर्तन बनाते हैं जो मिट्टी के, उससे रिलेटेड है। ये आयरन यूजिंग कल्चर से संबंधित नहीं है। बाकी तीनों जो हैं ये आयरन यूजिंग कल्चर से संबंधित है, मतलब painted grey ware, northern black polished ware, फिर megalith culture of South India, ये सारे आयरन यूजिंग कल्चर से बिलोंग करता है। अब यहाँ पर कहोगे सर मेगालिथिक यहाँ दे रखा है, तो मेगालिथिक भी तो आपका स्टोन एज से बिलोंग करता है, तो ये आयरन से कैसे है? तो हाँ, आयरन एज के टाइम में भी ये मेगालिथिक कल्चर विद्यमान था, लेकिन यहाँ पर कंपेयर कर रहा है आपका आयरन यूजिंग कल्चर से और पॉटरी मेकिंग कल्चर से, ठीक है। तो ये फर्स्ट नंबर ऑकर कलर जो है पॉटरी, ये संबंधित है आपका किससे? पॉटरी कल्चर से, है ना। ये आयरन यूजिंग कल्चर से संबंधित नहीं है। फर्स्ट नंबर ऑप्शन इसका करेक्ट है। देखो ऑकर का मतलब होता क्या है, तो ऑकर एक कलर का नाम है। कलर रेड और येलो पर लगा करके थोड़ा सा रेडिश थोड़ा सा येलोइश करके एक कलर होता है। अब ये, ये आखिर बात यहाँ पर आई कैसे कि ऑकर कलर्ड पॉटरी है कहाँ? तो देखो होता क्या था उस टाइम कि अलग-अलग जगह पर अलग-अलग तरीके से मिट्टी के, अ, मिट्टी के बर्तन बनाए जाते थे और उस मिट्टी पर रंगने का जो एक प्रचलन होता था ना, तो अलग-अलग डिफरेंट डिफरेंट जोन में डिफरेंट डिफरेंट कलर को इस्तेमाल करके क्या करते थे, पॉटरी को रंगा करते थे। तो उस हिसाब से लोगों ने बांट दिया कि फलाने जगह जो है ये, अ, इस तरीके के ऑकर कलर के पॉटरी बनाते थे, उस पर पेंटिंग करते थे ऑकर कलर के। दूसरे जगह आपको मिलेगा येलो कलर का, कहीं रेड मिलेगा। तो इस तरीके से इसको एक कल्चर में बांट दिया गया है, ठीक है, जगह के हिसाब से और पॉटरी पर कलर करने के हिसाब से। तो मुझे उम्मीद है आप पूरे समझ गए होंगे कि क्वेश्चन किससे संबंधित पूछा है। ये पॉटरी कल्चर से संबंधित पूछा है, मतलब कहाँ पर कौन से बर्तन मिट्टी के बनते थे और किस तरीके के कलर किए जाते थे पॉटरी के ऊपर, ठीक है। अब 104 नंबर में देखो, यहाँ पर पूछा the megalithic culture introduces us with the era of South India when megalithic man had used. अब यहाँ पर क्या पूछा है ये देखो, यहाँ पर पूछा है कि मेगालिथिक कल्चर जो है वो हम लोगों को क्या इंट्रोड्यूस करवाता है कि साउथ इंडिया के कल्चर को इंट्रोड्यूस करवाता है, मतलब मेगालिथिक कल्चर जो है स्पेशली साउथ इंडिया में देखा गया है। When megalithic man had used, क्या यूज करते थे उस टाइम मेगालिथिक कल्चर के टाइम पे, वहाँ पर इंसान साउथ इंडिया के लोग क्या यूज़ करते थे, ये आपसे पूछा है। तो इसका आंसर देख लेते हैं। वेपन्स मेड ऑन स्टोन, नहीं, ये बिल्कुल नहीं होगा आंसर। फिर क्या है भाई, इसका सेकंड दिया weapons and tools made on stone, ये भी नहीं था मेगालिथिक एज में। तो इसका मेन क्या था, मेगालिथिक इसका नाम क्यों पड़ा? तो आप देखोगे कभी आप लोग महाबलीपुरम जाओगे ना, कहाँ पर, महाबलीपुरम, तो वहाँ पर एक मतलब इंटरनेशनल प्लेस कह सकते हो ये, आ, तो यहाँ पर जाओगे तो बहुत बड़े बड़े चट्टान देखने को आपको मिलेगा, ठीक है। तो मेगा का मतलब होता है बड़ा और लिथिक का मतलब होता है स्टोन। तो साउथ इंडिया में बहुत बड़े बड़े स्टोन मिले हैं इस तरीके के। तो कहाँ उसका इस्तेमाल किस चीज़ में करते थे, मेगालिथिक कल्चर में लोग बड़े बड़े स्टोन को किस चीज़ में इस्तेमाल करते थे, तो इसी बारे में क्वेश्चन पूछा है। तो देख लो इसका ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है। Graves and memorials made from large pieces of stone, ये होता है मीनिंग मेगालिथिक कल्चर का, और इसी हिसाब से बांटा गया मेगालिथिक कल्चर को।
मतलब कुछ ऐसे स्थान हैं जहाँ पर ग्रेव्स जो कब्र होते थे और किसी के याद में लोहे का खंभा बनवाते थे, किसी के याद में स्टोन के बने बने अच्छे से उसको चित्रकारी करके उसको अच्छा सा शेप दे करके बनाया करते थे किसी के मेमोरी में, है ना, किसी के यादगार में। तो मुख्य रूप से यहाँ पर लोहे का तो नहीं, लेकिन मेगालिथिक मतलब बड़े बड़े चट्टानों का ग्रेव्स मिला है और मेमोरियल्स मिले हैं लोगों के मरने के बाद जो बनाया जाता था, तो इसीलिए ये कल्चर का नाम पड़ा मेगालिथिक कल्चर, ठीक है। तो इसका दूसरा नहीं है, ये वेपन्स और टूल्स और इम्प्लीमेंट से रिलेटेड मेगालिथिक नहीं है। मेगालिथिक है आपका किससे रिलेटेड, ग्रेव्स मिले हैं और मेमोरियल्स मिले हैं बड़े बड़े चट्टानों के बने हुए। तो सी नंबर ऑप्शन इसका बिल्कुल करेक्ट है, ठीक है। डी ऑप्शन में दे रखा है daily use things made from stone, ये भी गलत है आपका, है ना। तो इसका मेगालिथिक कल्चर से क्या समझोगे आप आज के बाद कि ग्रेव्स और मेमोरियल्स, कब्र और जो मेमोरियल्स बने हैं, यादगार के जो चिन्ह मिले हैं वहाँ पर, वो बड़े बड़े चट्टानों से मिल करके बने हुए, मतलब बने हुए थे, ठीक है। तो ये इसका करेक्ट आंसर है, सी नंबर ऑप्शन। मतलब इसमें मीनिंग समझना था, मेगालिथिक का मतलब होता क्या है, क्यों इसका नाम मेगालिथिक पड़ा। अब देखते हैं यहाँ पर 105 नंबर में यहाँ पूछा है कि साउथ इंडियन मेगालिथिक ग्रेव्स, वही सेम क्वेश्चन है, आर रिलेटेड टू। अब ये कौन से पीरियड से रिलेटेड है? हम लोग देखें स्टोन एज को पैलियोलिथिक, मेसोलिथिक, नियोलिथिक, फिर चालकोलिथिक आता है, है ना, फिर ब्रॉन्ज एज आता है, फिर आयरन एज आता है। अब इसका सीक्वेंस भी आप देख चुके हो कि पहले आपका आता है स्टोन एज, फिर आता है आपका चालकोलिथिक, फिर आता है आपका आयरन ब्रॉन्ज, है ना, उसके बाद आता है आयरन पीरियड। तो ये सीक्वेंस भी हम लोग देख चुके हैं क्वेश्चन में। अब यहाँ पर पूछा है पैलियोलिथिक पीरियड है, मेगालिथिक जो है ये कौन से पीरियड से संबंधित है, ये आपसे पूछा है। तो इसका आंसर है आपका पैलियोलिथिक पीरियड नहीं, नियोलिथिक पीरियड नहीं, ये लिथिक पीरियड से है ही नहीं स्पेशली, ये है किससे, आयरन पीरियड से। ये आयरन पीरियड से यूपीएससी के 2006 में पूछा गया क्वेश्चन है ये। 2006 में पूछा गया कि ये वाला क्वेश्चन कि साउथ इंडियन मेगालिथिक ग्रेव्स है, स्पेशली साउथ इंडिया के बारे में पूछ रहा है कि वहाँ पर जो मेगालिथिक ग्रेव्स मिले हैं वो कौन से पीरियड से संबंधित है। तो ये आपका संबंधित है कहाँ से, आयरन पीरियड से, ठीक है, आयरन एज से संबंधित है ये लास्ट वाले फेज में। फिर यहाँ पर आता है क्या देख लो, तो मेगालिथिक को आप लोग कंफ्यूज मत करना इससे, पैलियोलिथिक, मिसोलिथिक और नियोलिथिक, ठीक है। ये वो काफ़ी पुराने थे, उसके नाम पर इसको नहीं दिया गया लिथिक का नाम। ये मेगालिथिक बिल्कुल ही अलग है जो आयरन कल्चर में देखने को मिला गया, मिला है कि इस पीरियड में, कि जिस समय पर आयरन पीरियड हुआ करता था उसी समय में लोग बड़े बड़े चट्टानों के क्या बनाया करते थे, ग्रेव्स और मेमोरियल बनाया करते थे, तब जाकर के इसका नाम बना है मेगालिथिक। बड़े बड़े चट्टानों का इस्तेमाल करके बनाते थे, इसलिए ना कि स्टोन एज, ये स्टोन एज से संबंधित है ही नहीं, ठीक है। तो कंफ्यूज मत करना यहाँ पर, मैं दूंगा ये सारे क्वेश्चन मैं दूंगा आपके टेस्ट में। अब 106 नंबर का देख लो क्या पूछा है।
यहाँ पर है मैच करना है, ये मेगालिथिक आर्कियोलॉजिकल साइट का नाम दिया है कि कौन कौन जगह से मिला है, बड़े बड़े चट्टान, ग्रेप्स और ये सब, और कौन से स्टेट में है। कम से कम इतना तो ज़रूर जानना चाहिए आपको। मैं तो हमेशा कहता हूँ लोकेशन ज़रूर जानो, इससे दिमाग आपका क्या करता है, इमेज बना पाता है, ठीक है। तो यहाँ पर है पलवई, पलवई कहाँ है भाई? तो पलवई आपका आंध्र प्रदेश में है, बिल्कुल करेक्ट है। पिकलीहल अभी अभी बताया था, पिकलीहल और हल्लूर कहाँ है? तो कर्नाटक में है। फिर पोरकलम, पोरकलम भी केरला में है। और ये क्या दिया है, संगुनरम, ये क्या दिया है, सेंगुनरम, सेंगुनरम कहाँ है? तमिलनाडु में है। अब जरा देख लेते हैं फिर से एक बार रिपीट कर, मतलब ये मैचिंग जो है मैच करके ही दिया हुआ है। आंसर आपका बिल्कुल ऑप्शन नंबर ये करेक्ट है। ए का फर्स्ट, बी का सेकंड, सी का थर्ड और डी का फोर्थ, ठीक है। अब जरा मैं एक दो बार रिपीट कर देता हूँ ताकि आपके दिमाग में बैठ सके। पलवई आंध्र प्रदेश, पलवई आंध्र प्रदेश, पलवई आंध्र प्रदेश। पिकलीहल और हल्लूर, पिकलीहल और हल्लूर ये कर्नाटक में। पोरकलम, पोरकलम है केरला में, पोरकलम है केरला में। और सेंगुनरम, सेंगुनरम है आपका तमिलनाडु में, ठीक है। अब देखो यहाँ पर 107 नंबर के क्वेश्चन में क्या पूछा है। यहाँ पर पूछा है मैच करना है लिस्ट वन और लिस्ट टू। लिस्ट वन में दे रखा है साइट का नाम और सेकंड में दे रखा है एसोसिएटेड कल्चर, कहाँ पर कौन से कल्चर थे, ठीक है। देखो ये सब मैं साइट के नाम में बता चुका हूँ कि पैलियोलिथिक में, नियोलिथिक में कौन कौन से कल्चर है, लेकिन यहाँ पर मिक्स दिया है, चैल्कोलिथिक को भी मिक्स किया है और मेगालिथिक को भी मिक्स किया है, ठीक। अब जरा देख लो, सोन कल्चर के बारे में मैं बता चुका हूँ ऑलरेडी, है ना, कई बार बता चुका हूँ सोन कल्चर के बारे में, जो पाकिस्तान के एरिया में है, सोन नदी वैली के आजू बाजू, है ना। सोहन कल्चर भी इसको कहते हैं, सोहनियन कल्चर। ये किससे रिलेटेड था? तो ये था आपका सोन आ सोहन रिवर वैली कल्चर जो है पाकिस्तान में, ये आपका पैलियोलिथिक से ही, पैलियोलिथिक का ही एक साइट है, है ना, ये मैं बता चुका हूँ ऑलरेडी। फिर है बुर्जहोम, बुर्जहोम कहाँ है भाई? तो बुर्जहोम आपका जम्मू एंड कश्मीर में है और ये कहाँ पर है? नियोलिथिक कल्चर से संबंधित है ये, नियोलिथिक में, ठीक है। बुर्जहोम कैसे याद रखोगे बुर्जहोम को, नियोलिथिक? तो बुर्जहोम से संबंधित बहुत सारे क्वेश्चन पढ़ चुके हो कि आ, कुत्ते के साथ दफना दिया जाता था मालिक को, है ना, तो इस तरीके के क्वेश्चन पढ़े हो। और अंडरग्राउंड होकर के लोग घर बनाते थे, वहाँ पर रहते थे। तो रहना, परमानेंट रहना और जो डोमेस्टिकेशन होता था एनिमल का, ये कब से स्टार्ट हुआ? तो नियोलिथिक में स्टार्ट हुआ था, ना कि पैलियोलिथिक और मिसोलिथिक में। तो इस तरीके से आप कनेक्ट करोगे चीज़ों को। तो बुर्जहोम नियोलिथिक कल्चर से संबंधित साइट है। फिर है रंगपुर, रंगपुर कहाँ है भाई? तो सबसे पहली बात जान लो कि रंगपुर आपका गुजरात में है। कहाँ पर है? रंगपुर आपका गुजरात में है। इसके बारे में भी डिटेल में हम लोग देखेंगे। ये हड़प्पा सिविलाइजेशन का भी एक इंपॉर्टेंट साइट है, ये चालकोलिथिक से बिलोंग करता है, ठीक है। फिर यहाँ पर अधिचा नल्लूर, अधिचा नल्लूर है मेगालिथिक। अधिचा नल्लूर के बारे में अभी अभी देखे थे क्वेश्चन, वो कहाँ पर था? तमिलनाडु में, है ना, स्टेट का नाम भी पूछ रखा था। तो ये मेगालिथिक से रिलेटेड अभी क्वेश्चन देखे थे, इससे रिलेटेड अधिचा नल्लूर जो है मेगालिथिक कल्चर है और ये तमिलनाडु में है। रंगपुर आपका गुजरात में है जो चैल्कोलिथिक से बिलोंग करता है। बुर्जहोम आपका नियोलिथिक से बिलोंग करता है जो जम्मू एंड कश्मीर में है। सोन और सोहन जो है ये सोहन रिवर वैली के आजू बाजू है पाकिस्तान में, जो पैलियोलिथिक साइट है।
मतलब ये बिल्कुल ही करेक्ट आपका सीक्वेंस दे रखा है, ऑप्शन नंबर ये करेक्ट है। अब आगे बढ़ते हैं, देखो आगे दे रखा है यहाँ पर क्या, कंसीडर द फॉलोइंग पेयर्स, ये पेयर्स के बारे में बता रहा है और बोल रहा है कि कौन सा करेक्टली मैच है, कौन सा करेक्टली मैच है। तो देख लेते हैं यहाँ पर 108 नंबर में सेटलमेंट साइट जो है ये चिरान, चिरान कहाँ है, बिहार में, ये देख चुके हैं हम लोग। ग्रेव साइट जो है पोरकलम, ये कहाँ है, केरला में, अभी अभी देखे। और फिर है सेटलमेंट एंड ग्रेव साइट, ये पिकलीहल में है। तो यहाँ पर देखना है कि सेटलमेंट साइट जो है ये चिरान में पाया गया था, चिरान या चिरान जो भी बोलो, और ग्रेव साइट जो है पोरकलम केरला में, और सेटलमेंट मतलब सेटलमेंट और ग्रेव दोनों कहाँ पर मिला है, ये मिला है पिकलीहल कर्नाटक में। तो उस तीनों के तीनों ही सही है यहाँ पर, और आंसर नंबर डी इसका करेक्ट है, ठीक है, 1 2 3 तीनों करेक्ट हैं। अब आगे बढ़ते हैं, देखो आगे बढ़ते हैं, आगे दे रखा है 109 नंबर में कि मैच द फॉलोइंग। अब लिस्ट वन और लिस्ट टू को मैच करना है। लिस्ट वन में दिया है टाइप ऑफ मेगालिथ। अब मेगालिथ का भी टाइप होता है, उसका दूसरा नाम क्या है, सिनोनिमिक, सिनोनिमिकल जो नेम है ये किसका क्या है, देखते हैं यहाँ पर क्या दे रखा है। अब इसका करेक्ट आंसर देख लेते हैं एक बार हम लोग, इसका करेक्ट आंसर कौन है, तो यहाँ पर है मेनहीर और इसको बोलते हैं नदुकुल। क्या बोलते हैं, नदुकुल, मेनहीर नदुकुल। ये जो है ये किसका मतलब सिनोनिम है, मतलब इसका मीनिंग क्या है एक तरह से। तो यहाँ पर इसका स्टोन कॉलम है ना, स्टोन का बना हुआ जो कॉलम पिलर होता था, ये इसका लोकल नेम जो है ये है आपका मेनहीर या फिर नदुकुल। तो ध्यान रखोगे मेनहीर और लद्दु नदुकुल का मतलब होता है स्टोन कॉलम। फिर यहाँ पर कुदेकल, कुडेकल है ना, कुडेकल नाम से भी समझ रहे होगे, नाम से क्या समझोगे, साउथ इंडिया की तो हो नहीं आप, वहीं का नाम है ये, और मेगालिथिक स्पेशली साउथ इंडिया से रिलेटेड है। तो कुदेकल जो है, कुदेकल जो है इसका मतलब होता है हुड स्टोन। क्या होता है इसका मतलब, हुड स्टोन। फिर है टॉपिकल, टॉपिकल का मतलब अम्ब्रेला स्टोन, टॉपिकल का मतलब अम्ब्रेला स्टोन। जानते हो हम लोग अम्ब्रेला भी अपने सर के ऊपर लगाते हैं, टोपी भी हम लोग अपने सर के ऊपर लगाते हैं, इस तरीके से ध्यान रख सकते हो। टॉपिकल का मतलब अम्ब्रेला स्टोन। डोलमेन, डोलमेन का मतलब stone table, stone table, dolmen, ठीक है। डोरेमोन देखते हो ना आप लोग, डोरेमोन, डोरेमोन से रिलेट करना कि डोरेमोन जो है वो स्टोन के टेबल पर खेलता है, है ना, इस तरीके से आपको ध्यान रखना है। तो डोलमेन, डोलमेन का मतलब होता है स्टोन टेबल, टॉपिकल का मतलब अम्ब्रेला स्टोन, कुदेकल का मतलब हुड स्टोन और मेनहीर या फिर नदुकुल का मतलब स्टोन कॉलम। तो ये इसका ए नंबर ऑप्शन करेक्ट है, बिल्कुल करेक्ट मैच करके दे रखा है। फिर यहाँ पर दे रखा है megalithic type shown in photograph is. अब पूछा है कि ये, ये, ये मतलब यूपीएससी का फेवरेट क्वेश्चन होता है इस टाइप के मैपिंग का, तो नहीं भी इसको ज़्यादा ध्यान दोगे तो भी चलेगा, है ना। इसके लिए स्पेशल तैयारी की जाती है कि जो मैप, मैप रीडिंग होता है उसके लिए स्पेशल क्लास दिए जाते हैं इसके लिए, ठीक है।
अब यहाँ पर देख लो, यहाँ पर पहचानना है। अब फोटो में तो उतना स्पष्ट है नहीं, यहाँ पर कैसे पहचान पाओगे कि ये किससे रिलेटेड है, तो ये तभी पहचान पाओगे जब आप किसी बुक में पढ़े हो, है ना, आप फिर बहुत ज़्यादा प्रैक्टिस की हो ये सारे के ऊपर। तो इसका ऑप्शन नंबर क्या है, बी नंबर ऑप्शन इसका बिल्कुल करेक्ट है। ये डोलमेन का पिक्चर दे रखा है। डोलमेन का मतलब अभी अभी हम लोग क्या देखे थे, डोलमेन का मतलब स्टोन टेबल, अभी अभी देखे ना स्टोन टेबल, इसका मतलब होता है डोरेमोन स्टोन टेबल पे खेलता है, तो डोलमेन स्टोन टेबल, ठीक है। तो ये जो फोटो है ये संबंधित है डोलमेन से, डोलमेन से संबंधित है और ये मेगालिथिक टाइप है आपका, है ना। डोलमेन का मतलब मेगालिथिक टाइप, ये बड़े बड़े चट्टान के बने हुए कुछ हैं। फिर आगे देखो, आगे दे रखा है 111 नंबर क्वेश्चन में असर्शन और रीजन के बारे में एक कथन है और ये इसका रीजन है, करेक्ट है कि नहीं ये देखते हैं हम लोग मैच करके। यहाँ पर क्या दे रखा है कि the inner side of megalithic pottery in South India, megalithic pottery जो है, मेगालिथिक पीरियड में जो पॉटरी बनाए जाते थे वो ब्लैक कलर के होते थे, है ना। कहाँ पर, and on the outer side it has red colour, मतलब अंदर में जो होता था, इनर साइड जो होता था ये पॉटरी में मेगालिथिक पीरियड में, वहाँ पर भी मिट्टी के बर्तन बनते थे। तो अब, अब एक चीज़ और एक क्वेश्चन रिमाइंड करा दूं कि मेगालिथिक कौन से पीरियड से बिलोंग करता है, नियोलिथिक, मिसोलिथिक या फिर पैलियोलिथिक या फिर स्टोन, ये क्या बोलते हैं इसको, आयरन एज। तो आयरन एज से बिलोंग करता है, ठीक है, ध्यान रखना। तो आयरन एज में पॉटरी जो बना करता था, मिट्टी के बर्तन बना करते थे, उसमें अंदर में ब्लैक कलर का होता था और बाहर में आपका रेड कलर होता था। तो क्या इसका रीजन ये जो दिया हुआ ये है? अब क्या है यहाँ पर, these colours were painted on the pottery separately, क्या सेपरेट पेंट किया जाता था अंदर से अलग से और बाहर से अलग से, और फिर मिट्टी ही इस टाइप का होता था कि बनने के बाद अंदर ब्लैक हो जाता था और बाहर रेड हो जाता था। तो ऐसी कोई बात नहीं है, उनको लोग क्या करते थे, सेपरेट पेंट करते थे, अंदर ब्लैक कलर का और ऊपर में रेड कलर का। तो यही इसका रीज़न है, लोगों के द्वारा ही पेंट किया जाता था। तो both A and R are individually true, मतलब असर्शन भी सही है और इसका जो रीज़न दे रखा है ये भी आपका करेक्ट है, ठीक। और आर जो है ये करेक्ट एक्सप्लेनेशन है आपका असर्शन का, यही रीज़न था। फिर 112 नंबर में क्या दे रखा है असर्शन और रीज़न में, यहाँ पर देखो, यहाँ पर दिया है कि in South India agriculture was the principal occupation of megalithic people. Megalithic people, megalithic people का मतलब कौन से पीरियड की बात कर रहा है, आयरन पीरियड में, है ना। तो आयरन पीरियड में साउथ इंडिया में एग्रीकल्चर जो होता था वो क्या मुख्य पेशा था उन लोगों का? जी हाँ, बिल्कुल ये आपका करेक्ट है। फिर रीज़न क्या दिया है कि दे इंट्रोड्यूस्ड टैंक इरिगेशन, मुख्य पेशा इसलिए था क्योंकि टैंक इरिगेशन स्टार्ट किए थे। जी हाँ, बिल्कुल ये भी आपका करेक्ट है, है ना, ये भी आपका क्या है, करेक्ट है, क्योंकि बड़े बड़े स्टोन के ही बनाया करते थे, चट्टान के ही बनाया करते थे टैंक, उसको खोद देते थे, वहाँ पर पानी जमा होता था तो उसी से इरिगेशन भी किया करते थे, है ना, और उसी से इरिगेशन किया करते थे और खेती किया करते थे। यही इसका रीज़न भी यार करेक्ट है।
और तभी इसका मुख्य पेशा बना एग्रीकल्चर, कहाँ का, साउथ इंडिया का, मेगालिथिक पीपल का, ठीक है। तो दोनों ही करेक्ट है आपका, बोथ असर्शन और reason are true and are जो है ये करेक्ट एक्सप्लेनेशन है असर्शन का, ऑप्शन नंबर ये बिल्कुल करेक्ट है। फिर 113 नंबर में है क्या, देखो यहाँ पर दे रखा है which which one among the following displayed truly and chronologically the pottery cultures of Indian subcontinent. अब यहाँ पर देखो मैं बता चुका हूँ कि पॉटरी बनाने के हिसाब से और पॉटरी कौन से जोन में कहाँ पर किस तरीके से रंगे जाते थे, किस कलर से रंगे जाते थे, उसके आधार पर लोगों ने अलग-अलग जगहों के लोगों को अलग-अलग नाम दे देते हैं, अलग-अलग कल्चर में बांट देते हैं। तो ये बता रहा है क्रोनोलॉजी का मतलब यहाँ पर ये पूछ रहा है कि आपको ये बताना है कि इंडियन सब कॉन्टिनेंट की बात कह रहा है ये, ठीक है, यहाँ के कल्चर को, पॉटरी कल्चर को इन चार चीज़ों में बांटा गया है। अब यहाँ पर पूछा है कि सबसे पहले कौन आया था, सबसे पहले किसका इस्तेमाल हुआ था, ठीक है, तो सबसे पहले किसका यूज हुआ था, इस तरीके से आपको बताना है। तो इसका ऑप्शन नंबर देख लेते हैं। ऑप्शन नंबर ये जो सीक्वेंस दिया है यही आपका करेक्ट है। ओसीपी पहले आया, फिर बी आर डब्ल्यू आया, फिर पी जी डब्ल्यू आया, फिर एन बी पी डब्ल्यू आया। इससे रिलेटेड क्वेश्चन आप पहले देख चुके हो, उसमें फुल फॉर्म दे रखा था, यहाँ पर शॉर्ट में दे रखा है। अब यहाँ पर देख लो ओसीपी का क्या मतलब होता है। ओसीपी का मतलब होता है ऑकर कलर्ड पॉटरी कल्चर, ठीक है। ओसीपी, ओसीपी का मतलब हो गया ऑकर कलर्ड पॉटरी कल्चर। ये सारे इग्नू के बुक में दिए हुए हैं, इग्नू का जो हिस्ट्री का बुक है उसमें दे रखा है ये सब चीज़, ठीक। तो ओसीपी का मतलब ochre cultured coloured pottery culture, ये हमको लगता है नेट जेआरएफ के क्वेश्चन है, इसी टाइप के क्वेश्चन है, क्योंकि इतना डीप वही सारे एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। अब देखो ओसी ओसीपी का मतलब समझ गए, ऑकर कलर, ऑकर कलर का मतलब मैं बता चुका हूँ कि इसका मतलब होता है रेडिश और येलोइश पर लेकर के थोड़ा सा हल्का कलर, है ना। फिर है B R W, B R W का मतलब है black and red ware culture. ये टॉपिक है आपका, ये सब पढ़ना है यूपीएससी के सिलेबस में और नेट जेआरएफ के सिलेबस में। तो बी आर डब्ल्यू देखो, बी आर डब्ल्यू का मतलब black and red ware culture. फिर है P G W, P G W का मतलब है painted grey ware culture, painted grey ware culture. Ware का मतलब क्या, ये वाला वेयर, वेयर का मतलब होता है बर्तन, है ना, बर्तन या सामग्री जो भी बोल लो इसको, ठीक है। फिर है मतलब सामान, तो वहाँ पर जो पेंटेड ग्रे कलर का सामान बनाया जाता था, ये बी आर डब्ल्यू के बाद आया, मतलब ब्लैक एंड रेड वेयर के बाद आया, फिर ऑकर कलर के बाद आया। फिर एन बी पी डब्ल्यू, है ना, एन बी पी डब्ल्यू का मतलब है नॉर्दर्न, नॉर्दर्न, है ना, नॉर्दर्न का मतलब साउथ नॉर्थ जो होता है उसके, उससे रिलेटेड, नॉर्थ साइड के related. Northern black polished ware culture, P से है पॉलिश्ड, डब्ल्यू से है वेयर, है ना। तो इस तरीके से सीक्वेंस है। सबसे पहले कौन से लोग आए, किस तरीके के बनाना स्टार्ट किए, तो सबसे पहले ऑकर कलर का बनाना स्टार्ट किए, फिर आपका ब्लैक कलर का बनाना स्टार्ट किए, फिर आपका पेंटेड ग्रे कलर का आया, ठीक है, फिर northern, northern black polished, black और पॉलिश्ड आया उसके बाद। तो ध्यान में रखना ये इसका सीक्वेंस है। नहीं भी रखोगे तो मुझे नहीं लगता कि आपके छोटे छोटे एग्जाम में पूछे जाएंगे, ये नेट जेआरएफ के ही एग्जाम में पूछे जा सकते हैं।
अब इसमें से अगर कुछ ना याद रख पाओ तो इतना तो ज़रूर याद रखो कि इतने सारे पॉटरी कल्चर्स जो हैं उसमें से सबसे पहला आया था आपका ओसीपी, मतलब ऑकर कलर्ड पॉटरी कल्चर, ठीक है, ochre coloured pottery culture. Ochre, ochre का मतलब, ऑकर का मतलब होता है थोड़ा सा कलर होता है एक रेडिश और येलो इस पे लेकर के, तो इसको याद रखना, ऑकर कलर जो है ये आप, आपका सबसे पहला कल्चर था। फिर यहाँ पर देखो नेक्स्ट है यहाँ पर द कॉपर होर्ड्स। होर्ड्स का मतलब क्या होता है भाई, तो होर्ड्स का मतलब होता है ढेर, है ना, ढेर मतलब बोलते हैं ना, मतलब बहुत सारे बर्तन हैं किसी के घर में ढेर लगा हुआ है। तो कॉपर के जो होर्ड्स मिले हैं are associated with the following wares, कौन से सामग्री से रिलेटेड है वेयर्स, मतलब एक कल्चर का नाम दिया है, वही वाला कल्चर जो हम लोग अभी यहाँ देखें, किससे रिलेटेड, रिलेटेड था। कॉपर के जो बर्तन बहुत सारे मिले हैं वो कहाँ पर मिले हैं, उतने सामग्री जो मिले हैं वो किससे एसोसिएटेड है, किससे संबंधित है, तो ये संबंधित है आपका ये नंबर ऑप्शन इससे, पेंटेड ग्रे वेयर से, ठीक है, पेंटेड ग्रे वेयर से आपका संबंधित है कौन सा, ये कॉपर के होर्स जो मिले हैं वो। तो ये इसका आंसर है आपका। ये बिल्कुल टॉपिक है, ये, ये एक अलग ही टॉपिक है, आपको पढ़ना है, लेकिन एसएससी के एग्जाम में नहीं पढ़ना है, रेलवे के एग्जाम में नहीं पढ़ना है, स्टेट पीसीएस में आप पढ़ सकते हो, नेट जेआरएफ में पढ़ सकते हो, सीडीएस यूपीएससी जितने कंडक्ट करती है ना, जितने सारे एग्जाम, सीडीएस हो गया, एनडीए हो गया, तो ये सारे एग्जाम के लिए आप पढ़। अब क्वेश्चन नंबर 115 में देखते हैं, ये क्वेश्चन क्या पूछा है कि which of the artefacts given below, artefacts का नाम दिया हुआ है, could be used as source material for the prehistoric period. Prehistoric period में जो भी कलाकृतियाँ बनाया करते थे लोग, उसके लिए सोर्स मटेरियल का काम कौन करता था, ये पूछ रहा आपसे, है ना। तो देखो फॉसिल्स वहाँ पर सोर्स मटेरियल के रूप में काम किया कलाकृतियाँ बनाने में, हैंड एक्सेस भी किया, कुछ काटने छाटने में काम आता होगा, है ना, हैंड एक्सेस कुल्हाड़ी से, और इससे निकाला जाता होगा फॉसिल्स, यानी धरती के अंदर से कुछ फॉसिल्स निकाले जाते होंगे। फॉसिल्स का मतलब जीवाश्म होता है, है ना, जो ईंधन के सोर्स का काम करता है, इसको निकाला जाता होगा हैंड एक्सेस के थ्रू। फिर रिमेन्स ऑफ बोन्स भी इसमें काम किया है, पॉटरी भी इसमें काम किया है। देख लो एक सेकेंड, एक सेकेंड, फॉसिल्स नहीं, धरती के अंदर से फॉसिल्स तो निकालना इनके लिए पॉसिबल था ही नहीं, है ना, इसके लिए वैसा पॉसिबल था ही नहीं, तो ये ऑप्शन आपका बिल्कुल होगा नहीं, इसको एलिमिनेट करना है। बाकी पॉटरी यानी मिट्टी, मिट्टी से बने हुए बर्तन, और फिर मिट्टी कह सकते हो, हैंड एक्सेस और रिमेन्स ऑफ बोन्स, ये तीनों इस्तेमाल होते थे as a source material for artefacts, उनकी कलाकृतियों में काम आने के लिए, ठीक है। फॉसिल्स नहीं होगा इसका आंसर, बाकी तीनों सही हैं। तो दूसरा, तीसरा और चौथा, दूसरा, तीसरा और चौथा, ऑप्शन नंबर डी इसका बिल्कुल ही करेक्ट आंसर है, ठीक। अब देख लो यहाँ पर 116 नंबर लास्ट क्वेश्चन है इस चैप्टर का। यहाँ पर पूछा है in India the earliest archaeological remains of hearth, यहाँ पर हर्थ का स्पेलिंग गलत दे रखा था, स्पेलिंग एक बार लिख देता हूँ, H E A R T H है, हर्थ, है ना। इसका मतलब होता है आपका चूल्हा, है ना, चूल्हा फिर भट्टी बोल सकते हो, जहाँ पर लकड़ी को जलाया जाता है।
तो इसका जो चूल्हे का भट्टी का जो रिमेन्स मिला है, अवशेष मिला है इंडिया में, वो भी आर्कियोलॉजिकल साइट से मिला होगा। हैज़ बीन फाउंड फ्रॉम, ये कहाँ से मिला है? चूल्हे या फिर भट्टी का जो अवशेष है ये कहाँ से मिला है इंडिया में, इसके बारे में आपसे पूछ रहा है। तो इसका आंसर आपका कौन सा होगा? इसका आंसर होगा आपका बिल्ला सुरगम। बिल्ला सुरगम, बिल सुरगम बोल लो, बिल्ला सुरगम बोल लो, ये केव्स का भी नाम है, है ना, बिल्ला सुरगम केव्स, ये पढ़ा जाता है केव्स, है ना। तो ये कहाँ है भाई? ये है आपका आंध्र प्रदेश में। और आंध्र प्रदेश में भी अगर पूछा जाए तो ये है आपका कुरनूल में। कहाँ पर? कुरनूल में। कुरनूल काफ़ी बार आ चुका है आंध्र प्रदेश में, ये आपको याद हो गया होगा अभी तक, है ना। तो बिल्ला सुरगुम जो है, जहाँ से, जहाँ पर ईंट, ईंट बोल रहा हूँ, मतलब भट्टी जो होता है, चूल्हा जो होता है, उसका रिमेन्स मिला, अवशेष मिला है। ये कहाँ पर मिला है? कुरनूल में। और बिल्ला सुरगम एक चीज़ और नाम से फेमस है कि बिल्ला सुरगम केव्स कहाँ है, तो ये भी कुरनूल आंध्र प्रदेश में है। तो आज हम लोग इस चैप्टर को कंप्लीट किए और धीरे-धीरे मैं टेस्ट भी बनवा रहा हूँ, है ना, खुद से भी बना रहा हूँ ताकि कोई भी चीज़ मिस ना हो जाए, वहाँ पर गलती ना हो जाए। और मेरी कोशिश होगी कि टास्क और टेस्ट के थ्रू बिल्कुल आपको याद करवा देना, और ध्यान देना कि हर एक टास्क के बाद, हर एक टास्क के साथ आपको एक एक्स्ट्रा वीडियो मिला करेगी, और उस एक्स्ट्रा वीडियो में मैं revise कर दिया करूँगा, मतलब समरी के तौर पर पूरे चैप्टर का समरी याद करवाऊँगा, उसमें बार बार रिपीट करके, और फिर कुछ मेथड्स होते हैं जो टेक्निक, मेमोरी टेक्निक्स होते हैं, उसको इस्तेमाल करके आपको चीज़ों को याद करवा दूंगा, ठीक है। वो भी आपका जो personal guidance के स्टूडेंट होंगे जिन्होंने History वाला पार्ट को लिया होगा, तो उसके लिए होगा टास्क और टेस्ट के थ्रू, तो वो मिलेगा साथ में। मतलब किसी तरीके से याद होना चाहिए, ढंग से याद होने चाहिए। और पूरा मैं जिम्मेवारी लूँगा कि पूरा LUCENT को कैसे History जो है इसका पूरा याद करवा दूँ। History के अलावा भी बहुत सारे ऐसे क्वेश्चंस होंगे जो मैं रिवीजन वीडियो में दिया करूँगा, ठीक है, और टेस्ट में भी मिला करेगा वो सब क्वेश्चंस, मतलब एक भी क्वेश्चन छूटने नहीं चाहिए आपको आपके किसी भी एग्जाम में, ठीक। तो चलिए आज भी बहुत कुछ सीखे, तो आज का क्लास हम यहीं रैप अप करते हैं। Thank you very much.